CASTE CERTIFICATE आप सभी बनवाना शुरू कर दो। कई बार क्या होता है कि बहुत सारे बच्चे कंफ्यूज रहते हैं कि सेंटर का लगाना है या स्टेट का लगाना है, सेंटर स्टेट में डिफरेंशिएट नहीं कर पाते हैं, जिसकी वजह से उनका वेरिफिकेशन रद्द जाता है, उनको कॉलेज में एडमिशन नहीं मिलता है। हर साल हो रहा है, शायद आपको नहीं पता हो। Smart Naukri NEET-UG को ज्वाइन कर लो। जो भी कास्ट का डेमो पीडीएफ है कि स्टेट का कौन सा होता है, आपका सेंटर का कौन सा होता है, कहां कहां पे बनवाना है, वो मैं पीडीएफ डाल दूंगा और आप सभी सेम बनवाना। और इतना ही नहीं, बहुत सारे पीडीएफ पढ़ाई के रिलेटेड लेटेस्ट सिलेबस के अकॉर्डिंग मैंने डाल रखा है, ये आप सभी को यहाँ पे मिल जाएगा। अगर थोड़ा सा भी कहीं मिस्टेक हो जाता है काउंसलिंग में, आपका एडमिशन रुक जाएगा। बेहतर है पहले ही सब कुछ बनवाकर रख लेना, यही आपके लिए सही रहेगा। आप सभी का स्वागत है। अभी मैं आप सभी को CASTE CERTIFICATE NOTIFICATION के बारे में बताने वाला हूँ, EWS, OBC, SC और ST। और आप सभी स्टूडेंट्स अपने अपने पेरेंट्स को भी इस वीडियो को जरूर शेयर करें, उनको भी समझना जरूरी है। समझिएगा, नहीं तो कई बार क्या होता है, जब एडमिशन लेने जाइएगा वेरिफिकेशन के दौरान, उस समय होगा क्या, बहुत सारे बच्चे का एडमिशन कैंसिल हो जाता है कि स्टेट की जगह सेंटर का सर्टिफिकेट डाल देते हैं और सेंटर की जगह स्टेट का, जिसकी वजह से वेरिफिकेशन रद्द हो जाता है और admission first round, second round या मॉपअप लास्ट में भी जाकर वो गलती कर देते हैं, एडमिशन नहीं होता है। अब मैं आपको इसको बताने से पहले एक बात क्लियर कर दूं कि आप सभी स्टूडेंट्स मेरा Telegram Smart Naukri NEET-UG को ज्वाइन कर लीजिए। वैसे बहुत सारे पीडीएफ यहाँ पे पढ़ाई के रिलेटेड मैंने डाल रखा मिलेगा, और साथ ही EWS, OBC, SC, ST के एक डेमो पीडीएफ में डाल दूंगा कि सेंटर का कैसे दिखता है, स्टेट का कैसे दिखता है, कहां से बनवाना है, ये सारी चीजें क्लियर हो जाएंगे। मैं यहां पे डाल दूंगा, ज्वाइन कर लीजिए, लिंक दे रखा है Smart Naukri NEET-UG को, या इस क्यूआर कोड को स्कैन करें। बहुत सारे बच्चे कहते हैं नहीं ज्वाइन हो पाता है, आप सभी इसको जरूर एक बार सर्च कीजिएगा, क्यूआर कोड को स्कैन कर लीजिए गूगल से और आप सभी वहां से ज्वाइन कर लीजिए। जब डेमो पीडीएफ में डाल दूंगा ना, आप सभी देख लीजिएगा, तो आपको समझ में ऑटोमेटिक आ जाएगा कहां से और कैसे बनवाने हैं। इसको ज्वाइन करें। मैं कोशिश करूंगा कि आज रात में या कल तक सारे पीडीएफ में डाल दूं। अब मैं आप सभी को बता रहा हूं, मैंने जब neet 2024 का रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हुआ था तो आप सभी को मैंने कहा था कि आप सभी CASTE CERTIFICATE अभी ना बनवाकर फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद आप सभी बनवाओ। रीजन क्या है, पिछले दो सालों में, मतलब 2022 एंड 2023 में फर्स्ट अप्रैल 2022 का या या पिछले साल फर्स्ट अप्रैल 2023 का बहुत सारे स्टेट डिमांड किए थे। एग्जाम्पल उत्तर प्रदेश, बहुत सारे ऐसे स्टेट। तो मैं अब आप सभी को यह कहना चाहता हूं, आज सेकेंड अप्रैल को वीडियो देख रहे हैं, अब आप सभी CASTE CERTIFICATE को बनवाना शुरू कर दीजिए। एक एक पॉइंट पर आकर मैं आपको सुनाने वाला हूं। अभी देखें, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी को अब बनवाने पड़ेंगे। तो आज सेकेंड अप्रैल है, आप प्रोसेस में लग जाइए। मैं ये नहीं कहता हूं कि आज ही बनवाइए, मतलब एग्जाम के पहले आप सभी बनवाकर रख दीजिए। एससी और एसटी वाले जो स्टूडेंट्स हैं इनको बनवाने की जरूरत नहीं है, इनका पुराना भी लग जाएगा। ईडब्ल्यूएस और ओबीसी को रिन्यू इसलिए कराना जरूरी होता है क्योंकि इसमें क्या लगता है आपको पता है, इनकम सर्टिफिकेट की वजह से इसको रिन्यू कराना होता है आपको, बट इन लोगों को जरूरत नहीं पड़ता है। अगर आपके पास 2020, 19, 18, 17, 22, 23 का है तब भी, उसके पहले का भी है तब भी आपके आपको चलेगा। मतलब इन लोगों को बनवाने की जरूरत नहीं है, ईडब्ल्यूएस और ओबीसी को बनवाने की जरूरत है। अब मैं आपको एक बात बता दूं, इसमें क्या होता है ना, सेंटर का भी बनता है और स्टेट का भी। अब इसमें डिफरेंशिएट आप नहीं कर पाओगे। टेलीग्राम ज्वाइन कर लेना, मैं आप पीडीएफ देकर प्रॉपर स्पेसिफाई कर दूंगा कि यहां से मोहर साइन करवाइए, ये सेंटर का है, यहां से कीजिए, ये आपके स्टेट का है। OBC NCL centre, OBC state सारी चीजें होते हैं जो कि समझना मुश्किल है। एक बार पीडीएफ डाल दूं टेलीग्राम पे, आपको समझ में आ जाएगा। बनवाने का प्रोसेस शुरू कर दिया। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछेंगे, खासतौर EWS और ओबीसी वाले स्टूडेंट, कि भैया मेरे पास तो ऑलरेडी बना हुआ है। कोई कहेगा जनवरी 2024 का है, कोई कहेगा फरवरी 2024, कोई मार्च 2024, या कोई कहेगा भैया मैंने 2023 में बनवाया है। उनके लिए एक ही आंसर दूंगा। देखो पिछले दो सालों में बहुत सारे ऐसे स्टेट हैं जो कि जैसे 2023 में कहा गया था, बहुत सारे स्टेट में, जैसे एग्जांपल उत्तर प्रदेश, कि फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद का ही मुझे चाहिए, उसके पहले का नहीं चाहिए। तो बहुत सारे स्टूडेंट हड़बड़ हड़बड़ में बनवाए थे, बहुत सारे स्टूडेंट नहीं बना था तो जनरल कैटेगरी से गए थे। इसलिए मैं कहता हूं कि देखो अगर आपके मन में कि 2023 का है चलेगा नहीं चलेगा, ये नोटिफिकेशन स्टेट वाले जब काउंसलिंग होता है एग्जाम के बाद तब डालते हैं। क्या पता कि जब मान लो कोई उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, वेस्ट बंगाल, ऐसा एग्जांपल लेता हूं, मान लो नोटिफिकेशन जारी करते हैं एग्जाम के बाद मई लास्ट में कि मुझे तो फर्स्ट अप्रैल 2024 के बाद का ही मुझे चाहिए सर्टिफिकेट, फिर आप हड़बड़ी में लग जाओगे। हाँ, अगर जारी कर देते हैं कि फर्स्ट अप्रैल 2023 के बाद का सर्टिफिकेट है तो चलेगा, तब तो कोई दिक्कत नहीं है। तो मेरा यह है कि देखो ये सर्टिफिकेट बनवाने के लिए ज्यादा परेशानी होने पड़ता है, हाँ, लेकिन समय जब कम होता है ना तो बहुत परेशानी बढ़ जाता है। मान लो समय है कि 10 दिन बाद ही आपको सर्टिफिकेट चाहिए तो प्रॉब्लम बढ़ जाते हैं। अभी समय तो आपके पास है तो बेहतर ये रहेगा कि अगर अप्लाई कर दीजिए, लेटेस्ट बनवा लीजिए, आपके लिए ही बहुत सही रहेगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट ये पूछेंगे कि सेंटर का, स्टेट का कौन कहाँ कैसे लगेगा, तो मैंने कहा ना कि आप सभी टेलीग्राम ज्वाइन करो, जो मैंने बताया लिंक दे रखा है, मैं पीडीएफ प्रॉपर डाल दूंगा, देख लेना, मैं मेंशन कर दूंगा ये सेंटर का, ये आपके स्टेट का, आपको समझ में आ जाएगा। और आप सभी क्या करोगे, जब आप बनवाने जाओगे तो आप दिखा देना वही चीज कि इस टाइप के मुझे चाहिए या इनसे साइन कराना है, तभी वो सेंटर का होगा, तभी वो स्टेट का होगा। मेरी बात समझ में आ गया। अब आप सभी लेटेस्ट बनवा लीजिए, बेहतर आपके लिए वही रहेगा। कई बार क्या होता है, मैं आपको बता दूं, एक स्टूडेंट था, लेटेस्ट बता रहा हूँ अभी, मतलब कि लास्ट राउंड में गुजरात में कॉलेज मिला हुआ था, उसकी गलती क्या थी कि वो ऑल इंडिया कोटा के थ्रू गया था, बट वो सर्टिफिकेट स्टेट का था। स्टेट हालांकि उसका भी गलती था, कुछ स्टेट वाले का भी गलती था, अब जिसकी वजह से उस बच्चे का एडमिशन हुआ ही नहीं, लास्ट राउंड में उसका एमबीबीएस हुआ था, क्योंकि समय नहीं देते ना वो। अब एक बात बताओ, जब एडमिशन में जाओगे, समझना स्टेट का कुछ बच्चे ऐसे हैं जो कि स्टेट में ओबीसी में आएंगे, लेकिन सेंटर में क्या आएंगे, जनरल में, ठीक है। और अब स्टेट का ओबीसी दिखा रहे हो और ऑल इंडिया कोटा में भी ओबीसी हो, लेकिन उसको तो नहीं पता ना कि ऑल इंडिया कोटा में आप ओबीसी हो कि जनरल हो, वो तो शक करेगा आप पे कि नहीं ये फ्रॉड कर रहा है, इसका एडमिशन नहीं लेना है। बिना सर्टिफिकेट का आपका एडमिशन नहीं होगा। मैं आपको बता दूं क्लियर कि सर्टिफिकेट अगर आप लेकर नहीं जाएंगे तो आपका एडमिशन नहीं होगा, क्योंकि आपका जो भी कॉलेज अलॉट किया जाता है कैटेगरी से, तो वो सर्टिफिकेट के बेस पे किया जाता है, प्रमाण नहीं दोगे नहीं लिया जाएगा एडमिशन। मैं आपको क्लियर कह दिया। तो आप सभी बनवाना शुरू कर दो, मैं डेमो डाल दूंगा, देख लेना। All the very best.